नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आपने देखना शुरू किया है live cities. बिहार में चुनाव की क्या स्थिति है? लोकसभा चुनाव होने जा रहा है। देखिए, चुनाव में क्या होता है? चुनाव में दो पक्ष आमने सामने लड़ते हैं, लेकिन बिहार में जो स्थितियां बनती दिख रही हैं या जो मौजूदा स्थितियां हैं आज 24 मार्च को, ऐसा लग रहा है कि लड़ाई आमने सामने की नहीं होने जा रही है। पहले लड़ाई तो घर के भीतर ही हो रही है। देखिए, एनडीए में तैयारी पूरी हो चुकी है, उम्मीदवारों का ऐलान होना बाकी है, लेकिन इंडिया ब्लॉक में ऐसा घमासान है कि पूछिए मत। लग ही नहीं रहा है कि राजद, कांग्रेस इन दोनों को मिलकर बीजेपी, जेडीयू और एलजेपी से लड़ना है। प्रतीत ऐसा हो रहा है कि राजद को कांग्रेस से लड़ना है, कांग्रेस को राजद से लड़ना है। ये क्या हो रहा है? कहां है विपक्ष? देखिए, पिछले 24 घंटे में जो कुछ हुआ है वह चौंकाने वाला है और विपक्ष की तैयारियों को, विपक्ष की कमजोरी को, विपक्ष के भीतर फंसी मार को प्रकट करता है। देखिए, बात यहां तक पहुंच गई है कि अब तो पप्पू यादव बनाम तेजस्वी यादव। देखिए, तेजस्वी यादव को पप्पू यादव मंजूर नहीं है। कहां मंजूर नहीं है? पूर्णिया में मंजूर नहीं है। कल क्या हुआ? कल रात को जेडीयू की एमएलए Bima Bharti से इस्तीफा करा दिया गया। अब Bima Bharti की बिहार विधानसभा की सदस्यता भी चली जाएगी। जैसे ही Bima Bharti ने इस्तीफा दिया, उन्हें तेजस्वी यादव ने आरजेडी की सदस्यता प्रदान कर दी। और इसके बाद यह कहा जाने लगा, स्वयं Bima Bharti ने भी कहा कि उन्हें पूर्णिया से लोकसभा चुनाव लड़ने का आशीर्वाद मिल गया है। तो पूर्णिया से आशीर्वाद मिला, कहने वाले कह रहे हैं कि सिंबल भी मिल गया है, लेकिन यह बात पप्पू यादव क्या मंजूर करेंगे? Bima Bharti के इस्तीफे के तुरंत बाद ट्विटर हैंडल एक्स पर पप्पू यादव ने लिखा, जीना छोड़ देंगे, कांग्रेस नहीं छोड़ेंगे, दुनिया छोड़ देंगे, पूर्णिया नहीं छोड़ेंगे। मतलब बात आमने सामने की हो गई। तो पप्पू यादव पूर्णिया की तैयारी कर रहे हैं पिछले दो साल से, यह बात सभी की जानकारी में थी। पप्पू यादव तब जब उन्होंने शुरुआत की थी तैयारी की, महागठबंधन के हिस्सा नहीं थे। पप्पू यादव अपनी ताकत से, अपनी पार्टी से पूर्णिया से चुनाव लड़ना चाहते थे। लेकिन जब बात यह हुई कि आमने सामने की लड़ाई हो तो दोनों की नजदीकियां बढ़ी। पप्पू यादव की पत्नी रंजीता रंजन कांग्रेस की राज्यसभा सांसद हैं, यह सभी को पता है।
पप्पू यादव प्रणाम पूर्णिया, उन्होंने बड़ी रैली का आयोजन किया, ताकत दिखाई। और वैसे भी माना जाता है कि पूर्णिया में राजद की ताकत कम और पप्पू यादव की ताकत अधिक रही है। चुनाव के नतीजे, चुनाव के इतिहास इस बात के प्रमाण हैं कि जब पप्पू यादव जिंदगी के सबसे कठिन दौर में थे, जेल में थे, तब भी पूर्णिया ने पप्पू यादव की मां को ही आशीर्वाद दिया था। चुनाव नहीं जीती थी, लेकिन विपक्ष के उम्मीदवार से अधिक वोट मिला था, पप्पू सिंह चुनाव जीत गए थे। पप्पू यादव पांच बार सांसद बने, जिसमें तीन बार पूर्णिया से बने हैं, दो बार मधेपुरा से बने हैं। तो पप्पू यादव तेजस्वी यादव को मंजूर नहीं। Bima Bharti बागी हैं, इस बात की जानकारी नीतीश कुमार को पहले से थी। विश्वास मत परीक्षण के दौरान Bima Bharti का खेला नीतीश कुमार ने देख लिया था। तो देखिए, कांग्रेस ने जब पप्पू यादव की पार्टी का विलय कराया, उसके पहले, ठीक पहले वाली रात को पप्पू यादव ने लालू यादव और तेजस्वी यादव से मुलाकात की थी और यह माना जाने लगा था कि सहमति बन गई है, लेकिन सहमति नहीं बनी थी। कहने वाले कह रहे हैं, पप्पू यादव के समर्थक कह रहे हैं कि लालू यादव और तेजस्वी यादव चाहते थे कि पप्पू मधेपुरा से चुनाव लड़ लें, लालटेन चुनाव चिन्ह पर, लेकिन पप्पू यादव को राजद पसंद नहीं आया, कांग्रेस से दोस्ती हो गई। अगले दिन दिल्ली गए और उन्होंने अपनी पार्टी का विलय कांग्रेस पार्टी में कर दिया। तो कल जब Bima Bharti ने इस्तीफा दिया, राजद में शामिल हुई, मीडिया को वक्तव्य दिया, तो इसके बाद पप्पू यादव भी कहां रुकने वाले थे। पप्पू यादव तुरंत दिल्ली में ही हैं, ट्विटर हैंडल एक्स पर प्रकट हो गए और उन्होंने दो वाक्य लिखे। पहला वाक्य, जीना छोड़ देंगे कांग्रेस नहीं छोड़ेंगे। दूसरा वाक्य, दुनिया छोड़ देंगे पूर्णिया नहीं छोड़ेंगे। मतलब साफ तौर पर तेजस्वी यादव को बता दिया गया। और देखिए, तेजस्वी यादव को पप्पू यादव ने ही नहीं बताया, कांग्रेस के साथ जो झगड़ा चल रहा है, लालू यादव लगातार सिंबल बांटते चल रहे हैं, आज दिल्ली भी जा रहे हैं, तेजस्वी यादव भी जाएंगे, पहले कल ही जाना था। कांग्रेस से अब तक गठबंधन, सीटों की शेयरिंग फाइनल नहीं हुई है। माना यह जा रहा है कि दिल्ली में बातचीत हो सकती है। देखिए, कल रात को इस बात के संकेत हमें मिले थे, दिल्ली से ही मिले थे, कि जो गठबंधन वेंटिलेटर पर है उसे बाहर निकालने के लिए बातें आगे बढ़ी हैं, समझौता हो जाएगा। लेकिन तभी Bima Bharti का खेला हो गया। कहा यह जाता है कि पप्पू यादव को प्रियंका गांधी और राहुल गांधी ने प्रॉमिस किया है।
खेला लालू यादव और तेजस्वी यादव ने सिर्फ पप्पू यादव के साथ नहीं किया, कांग्रेस की दावेदारी वाली कई सीटों पर कर दिया। औरंगाबाद कांग्रेस की प्रबल दावेदारी, निखिल कुमार या आनंद शंकर को उम्मीदवार बनाना था, लेकिन लालू यादव ने जेडीयू से अभय कुशवाहा को बुलाया और उन्हें सिंबल दे दिया। तो लालू यादव, तेजस्वी यादव की जो ये मनमानी है वह कांग्रेस कितना बर्दाश्त करेगी। और देखिए, पप्पू यादव ने जब यह कहा कि दुनिया छोड़ देंगे, पूर्णिया नहीं छोड़ेंगे, तो इस बात का संकेत साफ तौर पर कर दिया कि वे पूर्णिया लड़ेंगे ही लड़ेंगे। पूर्णिया लड़ेंगे तो क्या होगा? देखिए, यदि पप्पू यादव भी लड़ते हैं, Bima Bharti भी लड़ती हैं और जेडीयू भी लड़ता है, तो त्रिकोणीय संघर्ष होगा। और त्रिकोणीय संघर्ष में हमेशा फायदा एनडीए को प्राप्त हुआ है। यह सिर्फ 2014 में हुआ कि कई सीटों पर जब नीतीश कुमार अकेले लड़ रहे थे, फायदा लालू यादव और कांग्रेस को मिल गया था। हालांकि अधिक सीटें एनडीए नहीं जीती थी। तो देखिए, ये जो नुकसान होने जा रहा है, ये जो मार्कात है, ऐसा लग रहा है कि आपस की लड़ाई विपक्ष में, कांग्रेस में और आरजेडी में, इस तरीके से यह लड़ाई है कि कई सीटें जानबूझकर बीजेपी और जेडीयू की झोली में डाल दी जाएगी, आप ले जाओ। और देखिए, जिस तरीके से कन्हैया कुमार को आउट किया गया, कन्हैया कुमार कांग्रेस में शामिल होने के बाद राष्ट्रीय स्तर के नेता बने। वे बिहार आए थे, बेगूसराय लड़ना चाहते थे, 2019 में भी लड़े थे, लेकिन कांग्रेस आलाकमान कोई फैसला करता इसके पहले ही लालू यादव ने वह सीट सीपीआई को दे दी और सीपीआई ने वहां से अवधेश राय को उम्मीदवार भी घोषित कर दिया। तो दिख ही नहीं रहा है कि लड़ना आपको एनडीए से है। पप्पू यादव के सामने Bima Bharti की हैसियत क्या होगी पूर्णिया में, यह पूर्णिया के लोग बता रहे हैं कि पप्पू यादव की तैयारी अधिक है। Bima Bharti की दुश्मनी भी बहुत लोगों से है और Bima Bharti संकट के दौर से गुजर भी रही हैं। उनके पति जो 11 फरवरी को गिरफ्तार किए गए, बेटा भी गिरफ्तार हुआ, समर्थक भी गिरफ्तार हुए, हथियार रखने के आरोप में वे अब तक जेल से नहीं छूटे हैं। और जब वह तेजस्वी यादव के साथ हो गई हैं तो निश्चित तौर पर सरकार की तीसरी आंख, टेढ़ी आंख Bima Bharti पर जाएगी।
जो पटना के कोतवाली थाने में एफआईआर दर्ज हुई थी, वह पहले आर्थिक अपराध यूनिट और बाद में ईडी को सौंप दी गई जांच। तो पूर्णिया की लड़ाई, कांग्रेस की लड़ाई आरजेडी से, आरजेडी की लड़ाई कांग्रेस से, अंजाम क्या होगा? पप्पू यादव के बारे में आज खबर है कि वे दिल्ली से सीधे बागडोगरा की उड़ान पकड़ेंगे, उड़ान भरेंगे और इसके बाद वे सीधे पूर्णिया पहुंचेंगे। पूर्णिया में संदेशा देंगे कि चाहे कुछ भी हो जाए, लड़ूंगा तो मैं मैं ही। अब देखिए, जब तेजस्वी यादव और लालू यादव दिल्ली जा रहे हैं, तेजस्वी यादव की बिटिया का बर्थडे 27 मार्च को बताया जा रहा है, तो इसके पहले कांग्रेस से बातचीत हो सकती है। हमने कहा ही कि कल रात को इस बात के संकेत मिले हैं कि जो गठबंधन वेंटिलेटर पर चला गया है इसे बचा लें, लेकिन बचाने के लिए, बचने के लिए लालू यादव कांग्रेस को कितनी सीटें देंगे? देखिए, एक खबर यह भी आ रही है कि अली अशरफ फातमी, जेडीयू के वरिष्ठ नेता, पूर्व केंद्रीय मंत्री, पूर्व सांसद, जो आरजेडी में शामिल हो रहे हैं, उनके बेटे फैयाज फातमी ने भी कल, जो पूर्व विधायक हैं, जेडीयू की सदस्यता से इस्तीफा दिया था, उनका टिकट मधुबनी के लिए फाइनल कर दिया गया है। लेकिन दरभंगा कौन लड़ेगा? बातचीत मुकेश सहनी से भी चल रही है और मुकेश सहनी से बातचीत नहीं बनी तो ललित यादव को भी तैयार रहने को कहा गया है, जो आरजेडी के विधायक हैं। लेकिन असली लड़ाई कि तेजस्वी यादव की जिद और उधर प्रियंका गांधी, राहुल गांधी की प्रॉमिस, तो जीत किसको मिलती है, इस पर हमें नजर रखनी होगी। हम नजर बनाए रखेंगे, आपको बताते रहेंगे। आप देखते रहिए Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।